हेलो फ्रेंड्स, होप आल आ डूइंग वेल, तोड़ेज आवर टॉपिक इस हाउ टॉक्रेट दा एसी टनेज, ठीक है, जर्रल केस में क्या होता है कि हम समर सीजे में जब एर कंडिशनिंग परचेस करने जाते हैं, तो जनरली हमें अपना आइडिया नहीं होता कि कितने टन का एसी रिक्वाइड है हमें, ठीक है, और हम जब जाते हैं डारकली शॉप पे और फिर सेल्स एक्सग्यूटी से बात करते हैं, यह है, तो वो कई बार एक्शल केल्कुलेशन के अकॉर्डिंग आपको एर कंडिशनि कुछ जान लेना चाहिए, तो हम बहुत असानी से समझाएंगे इसे कि आप कैसे इसे कल्कुलेट कर सकते हो, ओके, लैट स्टार्ट, तो हम एक रूम लेते हैं, जिसमें लेंथ हमारी 12 feet है, ठीक है, और 10 feet width है, and 8 feet height है, और इसमें 1 door है, और 2 window है, एक basic हमने लिया है, बाकि जैसा आपका room में उसके recording आप add कर सकते हो, और जो window है, उसमें glass है, क्या है, option तो वो आप इसमें check कर सकते हैं, तो हम स्टार्ट करते हैं, एर कंडिशनिंग calculation, rule of thumb है हमारा, जिसमें हम बात करते हैं, step 1, तो step 1 में क्या करते हैं, जो room का volume है, basically वो हम इसमें निकालते हैं, और 3 feet meter का आपका room है, तो 3 into 3.98, 3.28, तो आपका वो 9 point something आ जाएगा, ठीक है, तो हम करते हैं, volume, length, width, height, length, length, width, length and height, 8, तो हमारा answer आएगा 960 cubic feet, ठीक है, उसके बाद step 2 होते हैं, हमारा multiply factor 6 है, इसको हम समझ सकते हैं, 6th side of the room, कैसे, 1st, 2nd, 3rd, 4th and आपका roof and आपका floor, ठीक है, तो 6 side होगे, तो यह 6 multiply factor है, जैसी मैंने इसे multiply करा, तो हमारा actual volume आ गया, 5, 7, 6, 0 cubic feet, तो यहां हमारा step 1 और 2 complete होता है, I think it is easy and understandable, next start to step 3, ठीक है, step 3 में हम बात करते हैं, हमारा, क्या करना है हमें, estimation number of people, ठीक है, कि अगर मेरे room में 10 people, 4 people, 5 people, अगर office है, हमारा 50 people से, उसके quading हम निकाल सकते हैं, और generally each person produce about 500 to 510 BTU per hour, तो एक गंटे में एक बंदा 500 heat generate करता है, तो उसके quading हम इसे निकाल सकते हैं, तो मैंने आ लिया formula C2 volume 2 N into 500 BTU per hour, तो N हमारा number of person है, तो मैंने 6% का लिया, तो कितना हो गया, 3000 BTU per hour, then step fourth में हमें क्या करना है, C1 and C2 को add करना है, and you will get a very simple cooling capacity needed for the room, तो अब हमें C1 and C2 को add करना है, जैसी मैंने add किया, तो आया मेरा 8760 BTU per hour, अब हमारा 1 ton equal to कितना होता है, 12,000 BTU per hour, 12,000 BTU होते हैं हमारे 1 ton में, simply जो एसी के tonage होते हैं, 2 ton हुआ तो 24,000 BTU, 3 ton हुआ तो 36,000 BTU, चिक है, तो अगर मैं इसे 12,000 से divide कर दूँँगा, तो मेरा आया 0.73 tonage, चिक है, तो इसमें 0.75 भी use कर सकते हैं, एसी, और नहीं तो best है कि हम 1 ton का एसी use करें, तो आपके basic factor भी इसमें include हो जाएंगे, अब 1 ton का हमने यहापर select कर लिया, बट उसके अलावा भी, हमने अगर 1 ton का purchase करेंगे, बट हो सकता है कि कच factor हमारे change होते हैं, तो उनको भी हमें considerate करना है, तो वो हम आगे next slide दो समझेंगे, firstly, जिसे BTU का है, तो एक basic में funda आपको बताता हूँ, 12,000 BTU क्या होता है generally, 1 ton, मतलब 1 ton जो बरफ को पिगलाने के लिए, एक घंटे में, जितनी heat की requirement होती है, तो वो मेरा 1 ton equal to 12,000 BTU की जरूत होती है, मतलब 11,917, उसको round off करके हमने लिया, approximate 12,000 BTU परावा, इतनी heat की requirement होती है, 1 ton ice को पिगलाने के लिए, ठीक है, उसको हम air conditioning cooling capacity के लिए use करते हैं, ठीक है, जैसे MPR हमारी current की unit है, इस तरीके से ही है, तनेज हमारी air conditioning की cooling capacity की unit है, ओके, और second point है कि अगर हम एक ऐसे typically temperature एडिया में रहते हैं, जहां पे temperature 40 to 50 degree cross करता है, means 47, 46, जैसल में ही रहा हमारा, चुरू, air conditioning, ठीक है, और केरल साइट में हमारे कई सारे केरला, ठीक है, बैंगलोर, तो कई जगा हमारे temperature काफी हाई होता है, तो उस जगा पे हमें directly अगर 1 ton का हमारा निकला requirement, तो 0.5 ton हमें extra drainage की requirement होती है, for an effective cooling, like 47 temperature हो जाएगा, तो हमारा 1 ton का उसमें properly काम नहीं कर पाएगा, ठीक है, second हमारा number of person, ठीक है, आपके घर में lights है, जैसे कि यहां कुछ factors है, number of people, अगर बढ़ते हैं, तो वो आप calculate करेंगे, number of lights, जैसे आपकी अगर shop है, तो अगर clothes की shop है, तो आपको lights जादा रखनी पड़ेंगी, तो अगर light जादा है और आपने date done का लगा लगा लिए अपनी shop में, तो वो cooling नहीं देगा, ठीक है, night time में तो अगर light आपको सारी जलानी पड़ेगी, तो ज्यादा heat generate होगी, तो इस तरीके जितने आपके factors हैं, तो आपको उनके हिसाब से अपने tonnage को calculate करना चाहिए, ठीक है, glass है, glass radiation का factors है, walls है, मालो number of walls के उपर भी depend करता है, ठीक है, shorty-shorty rooms है आपके, तो उसके उपर depend करता है, तो यह सारे factor आप calculate करके tonnage में add कर सकते हैं, and then you find out the actual tonnage requirement for your room, shop and your area, ठीक है, तो जैसे कि basic है कि 1 ton equal to 12,000, 18,000, 1.5 तो इस तरीक से directly भी आप divide कर सकते हो, ठीक है, तो I think you understand the basic calculation of air conditioning and hope you understand, if you have any query related to the tonnage calculation, please on comment section and comment to me, and thanks for watching, our channel Nitya Education, thank you.